आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए मूतियों सी मुस्कराहट का तो हर कोई कायल होता है जब कोई किसी को समाइल करता है तो उसके चमक्त सफेद दूद जैसे दात दूसरे पर जैसे एक अलग सा इंप्रेशन छोड़ जाते हैं वहीं अगर चेहरा तो बेदाग गुलाब साहो पर दात गंदे पीले हो तो उस व्यक्ति की चेहरे की खूपसूर्ती भी फीकी पड़ जाती है दात चेहरे की रोनक बनाने के साथ आपके स्वास्ते का भी एक अभिन अंग है दातों का बीमारी रहे और एकदम साफ सुथरा होना आवश्यक है चेहरे के सुधरता में दान्तों की भागीदारी प्रमुक है अक्सर लोग अलसुबै उठते ही ब्रश करते हैं जिससे दान्तों की दुरगंद हटाई जा सकें प्रोजाना ब्रश करने से आपके दान्तों पर जमने वाली गंदगी से निजात मिलता है और दान्तों की चमक बनी रहती है शाम को व्यक्ति के दान्तों में खाने के कंट फस जाते हैं जिन्हें निकालने के लिए शाम की ब्रश आवश्यक हो जाती है सलाद के रूप में खीरा, गाजर, टमाटर, ककड़ी आदी को चबा कर खाने से दान्तों की मालिश होती है और आसपास की मन सपेशियां भी सक्रियां रहती है सलाद व्यक्ति के दान्तों को लंबे समय तक स्वस्त और चमकीला बनाये रखता है इस सिद्धातों की गंदगी साफ होती है